Welcome to H S C study triple eight. जैसे कि आप साइड में लोगो देख रहे हो, production must safetyfirst. Production तो करना ही करना है, लेकिन सेफ्टी को प्रायोरिटी में रखना है। टॉपिक ऑफ टुडे, आज का जो टॉपिक है वो gas cylinder activity in industry Or Somewhere Eles. जैसे precautions and preventive methods while working with gas cylinder set. Gas cylinder set के साथ काम करते समय क्या क्या सावधानी और निवारक विधि अपन अपना सकते हैं, इसके बारे में बताया गया है। जैसे कि use of F B A flashback arrester for fuel gas acetylene L P G as well as oxygen is strongly recommended. One set should be on the store side and one set on regulator side for increase safety. Regulator side F B A is recommended with thermal cut off valve. इसमें बताया गया है कि जैसे ईंधन गैस एसिटिलीन एलपीजी के साथ साथ भी ऑक्सीजन के लिए भी फ्लैशबैक अरेस्टर होना चाहिए। अधिक सुरक्षा के लिए एक सेट टॉर्च की तरफ होना चाहिए और एक सेट रेगुलेटर की तरफ होना चाहिए। Regulator side F B A flashback thermal cut off valve के साथ होना चाहिए, जैसे कि इमेज में दर्शाया गया है। जैसे कि it is always better to use a trolley for moving cylinder even for a short distance. चाहे थोड़ी दूरी पर भी अगर अपने को सिलेंडर ले जाना है तो उसके लिए अपने को मैनुअल ट्रॉली का यूज़ करना है। और it is unanimous that you should never try to catch और restrain a falling cylinder. यानी कि अगर आप, आपको कभी भी गिरते सिलेंडर को पकड़ने या रोकने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, इससे इंजरी हो सकती है। गैस होज होज सेफ्टीज, देखिए अपन first point, do not use cracked hose. Crack कटी फटी होज का यूज़ अपने को नहीं करना है। और यूज़ प्रॉपर होज क्लैम्प्स, यानी प्रॉपर हो, होज के ऊपर प्रॉपर क्लैम्प्स लगे हुए हैं, ढीले नहीं होने चाहिए वो, जैसे कि इमेज में दर्शाया गया है। Do not put them on hot metals, यानी उन्हें हॉट मेटल्स के आसपास नहीं रखना है, उन्हें एक डेजिग्नेटेड प्लेस पे रखना है। Keep it protect from molten metal and welding spatters. इन्हें, इसे पिघली हुई धातु और जो वेल्डिंग के स्पार्क है उनसे सुरक्षित रखना है। Use different colour for different gas hose. Different gas hoses के लिए डिफरेंट कलर की कलर के होजेस का यूज़ करना है। छठवां पॉइंट है एलपीजी के लिए ऑरेंज कलर का, इन ऑक्सीजन ब्लू और एसिटिलीन के लिए रेड मरून, आईवी अर्गन अर्गन के लिए को ब्लैक, यानी एलपीजी ऑरेंज, ऑक्सीजन नीला और एसिटिलीन लाल मैरून रंग की होजेस का यूज़ करना है।
जैसे कि इमेज में दर्शाई say yes to high quality hose, हमेशा ही हाई क्वालिटी होज का यूज़ करना चाहिए और जो low quality poor quality hose है उन्हें हमेशा ही इग्नोर करना चाहिए। Oxygen and fuel gas hoses should not be older than two years. Major hoses are marked with the year of manufacturing. Safety check sheet for gas cutting set, उसमें क्या क्या चेक पॉइंट अपन चेक कर सकते हैं, जैसे protective valve cap firmly fixed for both cylinder, check for damage cracked in the valve cap. दोनों सिलेंडर के लिए सुरक्षात्मक वॉल कैप मजबूती से लगाई गई नहीं गई है। वॉल कैप में शर्ती दरार की भी जांच करें। अगर pressure gauges two for each cylinder, inlet and outlet in working condition, both oxygen and acetylene gas के लिए प्रत्येक सिलेंडर के लिए दो दबाव गेज इनलेट और आउटलेट पर अच्छी स्थिति में हो और ऑक्सीजन और एसिटिलीन गैस दोनों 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 सिरों पर हो। Tight crimping of hoses with jubilee clamps, यानी जुबली क्लैम्प्स के साथ होजेज की टाइट क्रिम्पिंग भी सुनिश्चित करनी जरूरी है। जैसे कि आप इमेज में देख सकते हो। Flashback arrester FBS is provided for acetylene and oxygen cylinders. Flashback arrester acetylene और ऑक्सीजन सिलेंडर दोनों पर प्रोवाइड किए हुए होने चाहिए। होज फ्री फ्रॉम डैमेज, यानी जो होज होज है वो डैमेज रहित होनी चाहिए, उसमें क्रैक और कट नहीं होने चाहिए, जैसे इमेज में दर्शाया गया है। नली क्षति से मुक्त कट और क्रैक्स ना हो। इसके अलावा tight crimpings of hoses with jubilee clamps, यानी क्लैम्प से पूरी तरह से कसी हुई हो, ढीली डाली ना हो। इसके अलावा cylinder secured by chains with trolley, यानी सिलेंडर चेन से बंधा हुआ होना चाहिए, अगर ट्रॉली पे हो तो वो प्रॉपर रूप से बंधा हुआ होना चाहिए। Trolley tyre should be free from damage, यानी जो ट्रॉली का टायर है वो डैमेज रहित होना चाहिए ताकि एक जगह से दूसरी जगह पर मूविंग करने के लिए आसानी रहे। नौवा point availability of industrial type lighter, no match box commercial lighter, यानी इंडस्ट्रियल टाइप लाइटर का ही यूज़ करना। जैसे इमेज में आपको बताया गया है किसी भी मैच बॉक्स और कॉमर्शियल लाइटर का यूज़ नहीं करना चाहिए। ओवरऑल ये पूरा नंबरिंग दर्शाया गया है कि टोटल नौ पॉइंट चेक चेकलिस्ट बनती है, तो नौ पॉइंट को अपन किस तरह से अपन चेक कर सकते हैं। Thank you for watching.